Welcome everyone, मैं हूं प्रतीक्षा। गाइस, आप सभी लोगों के सामने Hotel Transylvania फ्रेंचाइजी के अब तक तीन पार्ट रिलीज किए जा चुके हैं। इनमें से तीनों पार्ट का एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा और इन सब के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए फिर बिना प्रतीक्षा कराए मैं आप सभी को Hotel Transylvania फोर्थ की स्टोरी बताती हूँ। मूवी की स्टार्टिंग में हमें ड्रैग दिखाया जाता है, जिसके पास अपनी छोटी सी बेटी मेविस की बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। मेविस को सेफ रखने के लिए उसने एक होटल ओपन किया जिसका नाम उसने Hotel Transylvania रखा। धीरे धीरे करके मेविस बड़ी होती गई। उसकी शादी जॉनी से हुई, लेकिन अब तक भी ड्रैग को जॉनी पसंद नहीं आता था। ड्रैग को लगता था कि जॉनी हमेशा चीजें बिगाड़ देगा। धीरे धीरे करके काफी साल हो गए, जॉनी और मेविस को एक बेटा भी हो चुका था जिसका नाम डेनिस था। और अब Hotel Transylvania को टोटल 125 इयर्स हो चुके थे, जिसकी आज एनिवर्सरी की बहुत बड़ी ह्यूज पार्टी रखी गई थी। ड्रैग के सारे फ्रेंड्स थे और ड्रैग को पूरा बिलीव था कि ये पार्टी जॉनी जरूर बिगाड़ेगा, लेकिन इस पार्टी की एक्साइटमेंट में जॉनी ने बहुत तैयारियां कर रखी थी। ड्रैग का शक बिल्कुल भी गलत नहीं था, क्योंकि जॉनी ने पूरी पार्टी बिगाड़ ही दी थी। लेकिन ड्रैग अपनी पार्टी कैसे बिगड़ने दे सकता था, क्योंकि उसके पास मैजिक जो था। अब ड्रैग ने पार्टी के अंदर हर एक चीज फ्रीज कर दी और हर एक चीज को वापस सही कर दिया, लेकिन मेविस के ऊपर ड्रैग का जादू नहीं चला। मेविस कहती है कि जॉनी जैसा भी है मुझे बहुत पसंद है, आखिर वो मेरा हस्बैंड है। इसी के साथ ड्रैग अपनी वाइफ यानी एरिका के सामने एक बहुत बड़ी बात कन्फ्रंट करता है। ड्रैग का सरप्राइज ये था कि वो अब रिटायर्ड होने वाला है और ये पूरा Hotel Transylvania की जिम्मेदारी वो जॉनी और मेविस को देने वाला था। इस बात से एरिका बहुत खुश थी, लेकिन कहीं ना कहीं ड्रैग को बहुत डर लग रहा था क्योंकि जॉनी अभी इतना समझदार नहीं था। ये सारी बातें मेविस ने अपने बड़े से कान से सुन ली थी और अपना एक्साइटमेंट कंट्रोल नहीं करते हुए वो ये चीजें जॉनी को बता देती है। और अब जॉनी कहाँ इस एक्साइटमेंट को कंट्रोल करने वाला था। ड्रैग यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम के अंदर फंस चुका था कि वो जॉनी और मेविस को इतनी बड़ी जिम्मेदारी आखिर कैसे दे सकता है। तभी यहाँ पे जॉनी पहुंच जाता है, जो कि ड्रैग को आते ही thank you thank you करने लग जाता है कि आपने हमारे लिए इतना कुछ किया, यानी कि ड्रैग का सारा सरप्राइज तो बर्बाद हो चुका था। लेकिन ड्रैग ने अब ये भी सोच लिया था कि वो जॉनी यानी कि एक ह्यूमन को अपना Hotel Transylvania कभी नहीं देगा। इसी कारण वो जॉनी को कहता है कि एक मॉन्स्टर लॉ है जिसके अंदर हम इंसानों को अपना होटल नहीं दे सकते हैं। ये बात सुनते ही तो मानो जॉनी के दिल पे पत्थर गिर जाता है और वो बहुत अपसेट हो जाता है। लेकिन एरिका और मेविस को ये बात बिल्कुल नहीं पता थी। ड्रैग अपनी स्पीच सुनाने के लिए रेडी था, मेविस और एरिका खुशखबरी सुनने के लिए रेडी थे, लेकिन बाद में ड्रैग ने तो पूरी अनाउंसमेंट चेंज ही कर दी। इधर जॉनी इस बात से परेशान था कि वो मॉन्स्टर नहीं है, इसी कारण उसे होटल नहीं मिल पाएगा। जॉनी को लग रहा था कि मेविस को भी इस चीज से बहुत बुरा लगेगा और तभी जॉनी पहुंच जाता है वैन हेल्सिंग के पास में और उनसे कहता है कि क्या आप मुझे मॉन्स्टर बना सकते हैं। जिसके बाद में वैन हेल्सिंग अपने सारे लैब को चेक करता है और बोलता है कि बिल्कुल मेरे पास में ऐसी चीज है। वैन हेल्सिंग के पास में एक ऐसी रे मशीन थी जिससे कि वो इंसानों को मॉन्स्टर में और मॉन्स्टर को इंसान में बदल सकता था।
वैन सबसे पहले इसका टेस्ट एक गिनी पिग पे करता है जिसका नाम जीजी था। देखते ही देखते जीजी तो एक मॉन्स्टर में बदल गया। जॉन इस चीज को लेके बहुत एक्साइटेड था। इधर ड्रैक एरिका और मेविस से छुपते छुपाते कहीं जा रहा था, तभी उसे बेसमेंट में से आवाजें आने लगती है। जब वो बेसमेंट में आके वैन को पूछता है कि आखिर वैन तुम ठीक तो हो ना, तब उसके सामने आता है मॉन्स्टर जॉनी, जो कि पूरी तरीके से मॉन्स्टर में बदल चुका था। जॉनी यहाँ अपने ससुर जी यानी कि ड्रैक को कहता है कि आपने ही तो कहा था कि अगर मैं मॉन्स्टर बन जाऊं तो मुझे होटल मिल जाएगा, अब देखिए मैं एक मॉन्स्टर में बदल चुका हूँ, मेविस मुझे देख के बड़ी खुश हो जाएगी। यहाँ ड्रैक का बड़ा बुरा हाल हो रहा था क्योंकि उसे लगता है कि मेविस को अगर पता चल गया कि उसके कहने के कारण जॉनी इंसान से मॉन्स्टर में बदल गया तो वो अपने फादर को कभी नहीं छोड़ेगी। इधर जॉनी आगे आगे और ड्रैक उसके पीछे पीछे। यहाँ ड्रैक अपने हाथ में रे गन उठा लेता है ताकि वो इस रे गन के शूट से वापस जॉनी को पहले जैसे इंसान बना दे। अब तक तो यहाँ पे ड्रैक के सारे फ्रेंड्स यानी कि मुरे, फ्रैंक, वेन और ग्रिफिन भी आ चुके थे, जो कि जॉनी को मॉन्स्टर में बदला हुआ देख चुके थे। यहाँ पे ड्रैक के एक दो शॉट ऑलमोस्ट गलत हो चुके थे, इसी कारण ड्रैक भी अब एक इंसान बन चुका था। इंसान बनते ही ड्रैक की सारी पावर्स खत्म हो जाती है। वो बिल्कुल एक बूढ़ा और मोटा आदमी बन चुका था जिसके पास ना उड़ने की पावर थी और ना ही किसी को मैनिपुलेट करने की पावर्स थी। एक टाइम ऐसा आता है जब ड्रैक के पास वो रे गन आती है, लेकिन वो रे गन अब तक टूट चुकी थी। ड्रैक को बहुत टेंशन होती है कि अब आखिर वो जॉनी को वापस इंसान में कैसे बदलेगा और इन सब चीजों का आंसर तो वैन के पास मिलेगा। ड्रैक का एक गलत निशाना फाउंटेन पे भी जा लगा था और वही ड्रिंक पी लेते हैं बाकी बचे हुए मॉन्स्टर। देखते ही देखते ये मॉन्स्टर भी इंसान में बदल चुके थे। मुरी जो कि एक ममी था वो एक बहुत बूढ़ा इंसान बन चुका था। फ्रैंक एक हैंडसम हंग बन चुका था। वेन के सारे बाल उतर गए और ग्रिफिन दिखाई देने लग गया था। ने वैन से इस टूटे हुए पत्थर को ठीक करने के बारे में भी पूछा था, जहाँ पे वैन ने यही बोला था कि उसके पास रिप्लेसमेंट के अंदर ये दूसरा पत्थर नहीं है, अगर उसे यही स्टोन वापस से चाहिए तो उसे साउथ अमेरिका जाना पड़ेगा, जहाँ के घने जंगल और भूल भुलैया को पार करने के बाद उसे वो स्टोन वापस मिल जाएगा, जिससे वो इंसानों को मॉन्स्टर और मॉन्स्टर को इंसान बदल सकता है। अब ड्रैक को अगर जॉनी को वापस इंसान बनाना था तो उसे भी वही स्टोन लेने के लिए जाना था। ड्रैक अपने सारे दोस्तों को बोल देता है कि मैं जॉनी के साथ उसे ठीक करने के लिए जा रहा हूँ, लेकिन कुछ भी हो जाए मेविस को इस बारे में पता नहीं लगना चाहिए। यहाँ टूटे फूटे मॉन्स्टर प्लेन के अंदर जॉनी और ड्रैक बैठ चुके थे। आज तक ड्रैक को कभी डर नहीं लगा था, लेकिन अब जब ड्रैक एक इंसान में बदल चुका था तो उसे इस प्लेन से बहुत डर लगने लग गया था। यहाँ काफी देर हो चुकी थी जब मेविस को ना तो अपने फादर ड्रैक मिले थे और ना ही अपना कार्टून हस्बैंड जॉनी मिला था। इसी कारण मेविस उन दोनों को ढूंढते हुए ड्रैक के रूम में पहुंच जाती है, जहां उसे वही लेटर मिलता है जिसमें लिखा था कि ड्रैक अपना Hotel Transylvania अपनी बेटी और दामाद को देने वाला है। तब सोचती है कि आखिर बात क्या हुई है। तभी मेविस अपने जाते हुए बच्चे यानी डेनिस से पूछती है कि क्या तुमने जॉनी को देखा है, तो बच्चे बोलते हैं कि सब कुछ ठीक है, ऐसे बच्चों को देख के मेविस समझ चुकी थी कि जरूर यहाँ कुछ न कुछ तो गड़बड़ हो रखा है। दूसरी तरफ फाइनली जॉनी और ड्रैक डेस्टिनेशन पे पहुंच चुके थे, लेकिन अभी भी इन्हें लंबी दूरी तय करनी थी। ये पहला टाइम था जब ड्रैक ने अपने आंखों से सन को देखा था। ड्रैक को यही लगता था कि वो अगर बाहर जाएगा तो इतनी तेज रोशनी से जल जाएगा, लेकिन ड्रैक तो अब एक इंसान बन चुका था। इसी कारण वो सूरज को बहुत देर तक देखता रहा और उसकी आंखें जलने लगी। जलती हुई आंखों से ऑलमोस्ट वो ट्रैफिक को ब्लॉक कर चुका था और एक्सीडेंट होने ही वाला था कि तभी ड्रैक ने आके जॉनी को बचा लिया। यहाँ दूसरी तरफ सारे मॉन्स्टर जो कि इंसान में बदल चुके थे वो अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कब तक ये अपने आप को छुपा पाते। इनमें से फ्रैंक और वेन की वाइफ इन दोनों को देख लेती है और पहचान भी जाती है कि आखिर तुम दोनों ने ये क्या किया। तभी यहाँ पे मेविस और एरिका भी पहुंच चुकी थी। अब तो इन मॉन्स्टर को सारी चीजें बतानी पड़ती है कि वैन की रे मशीन के कारण ड्रैक ने शूट किया और उसी शूट के कारण ड्रैक एक इंसान में बदल चुका है और हम लोग भी इंसान बन चुके हैं। तब मेविस जॉनी के बारे में पूछती है। तब मेविस को पता चलता है कि जॉनी एक मॉन्स्टर में बदल चुका है और ये लोग अब वापस ठीक होने के लिए एक खतरनाक फॉरेस्ट में गए हैं। दूसरी तरफ जैसा कि वैन ने बताया था कि तुम्हें बस इस मैप को फॉलो करते जाना है, ये तुम्हें डेस्टिनेशन तक पहुंचा देगा, लेकिन वो रास्ता आसान बिल्कुल नहीं होने वाला है। तुम्हें फॉरेस्ट पार करना है जिसके अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। ड्रैक जो कि अब एक इंसान बन चुका था उसे हर तरीके की प्रॉब्लम आने लगती है। वो ना तो ज्यादा भारी सामान उठा सकता था और इसी के साथ उड़ते हुए मच्छरों ने भी उसका बहुत खून पिया था। लेकिन जॉनी जो कि एक मॉन्स्टर बन चुका था उसे तो बड़े मजे आ रहे थे। ड्रैक इतना थक चुका था कि अब उसे बस पानी ही पानी चाहिए था। जॉनी ड्रैक को मना करता है कि आप ऐसे पानी के अंदर मत कूदिए, इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ड्रैक जॉनी की बात नहीं मानता और सीधा उस रिवर के अंदर जंप लगा देता है, जिसके बाद ड्रैक पनारा फिशेस का खाना बनने वाला था। यहाँ एरिका और मेविस वैन के पास पहुंचते हैं कि आखिर आपने जॉनी और ड्रैक के साथ क्या किया। तभी यहाँ पे एरिका और मेविस को पता चलता है कि जिस जीजी के ऊपर टेस्ट हुआ था वो बहुत हॉरिबल और बहुत बड़ा जाइंट मॉन्स्टर बनता जा रहा है। इसका मतलब जॉनी भी धीरे धीरे और बड़ा बनता जाएगा। अगर हमने उसे सही टाइम पे रे मशीन से शूट नहीं किया तो वो हमेशा मॉन्स्टर बन के रह जाएगा। जीजी इस पूरी जगह पे बहुत तबाही मचा रहा था, इसी कारण एरिका और मेविस ने मिलकर उसे पाइप में बंद कर दिया। जॉनी को फॉरेस्ट के किसी भी जानवर से प्रॉब्लम नहीं हो रही थी। वहीं पे ड्रैक हर चीज से परेशान हो रहा था। अब हम देखते हैं कि एरिका जो कि पहले एक पायलट थी वो एक बड़ा सा जंबो जेट लेके निकल पड़ती है, जिसके साथ मेविस और बाकी मॉन्स्टर्स भी थे जो कि इंसान में बदले हुए थे। यहाँ जॉनी और ड्रैक रास्ता तय करते हुए ऐसी जगह पे पहुंच चुके थे जहाँ से नीचे गिरते तो सीधा मरना तय था, क्योंकि ये एक बड़े से माउंटेन पे पहुंच चुके थे और इन दोनों के झगड़े के कारण ये गिर ही चुके थे। तब यहाँ पे ड्रैक देखता है कि जॉनी जो कि एक मॉन्स्टर में बदला हुआ है उसके पास तो विंग्स भी है। ड्रैक यहाँ जॉनी को समझाता है कि विंग्स का यूज करो, इन्हें उड़ाना सीखो। इधर जॉनी जैसे ही अपने विंग्स को यूज करना सीखता है तब तक तो ड्रैक नीचे आ चुके थे।
लेकिन फाइनली ड्रैग को मरने से पहले जॉनी बचा चुका था। रात होने पे ड्रैग और जॉनी एक साथ बैठे थे। ड्रैग बड़ा परेशान था इंसान बनके, वहीं पे जॉनी बड़ा खुश था एक मॉन्स्टर बनके। तभी यहाँ पे जॉनी अपनी स्पीच देना स्टार्ट करता है और ड्रैग को समझाता है कि चीजों में अच्छाइयाँ ढूंढना स्टार्ट करिए, बुराई तो हर चीज में मिलेगी लेकिन आप जो है उसमें इंजॉय करिए। ड्रैग को काफी गिल्ट फील हो रहा था कि जॉनी के साथ उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसी कारण ड्रैग यहाँ पे अपना कन्फेस करने ही वाला था कि इतनी देर के अंदर एरिका, मेविस और बाकी सभी लोग यहाँ पहुँच चुके थे। एरिका यहाँ पे सबसे पहले ड्रैग के पास पहुँचती है और पूछती है कि आखिर ये तुमने क्या किया। वहीं मेविस जॉनी के पास पहुँच जाती है। जॉनी की ऐसी हालत देख के मेविस का दिमाग खराब हो चुका था और वो इसी कारण जॉनी से पूछती है कि ऐसा तुमने क्यों किया। तब यहाँ पे बड़ी खुशी खुशी जॉनी बताता है कि मॉन्स्टर लॉ के कारण ही मैंने ऐसा किया है। तो सभी पूछते हैं कि ऐसा कौन सा मॉन्स्टर लॉ है जिसके अंदर आप ये होटल इंसानों को नहीं दे सकते हैं। इसका मतलब था कि ड्रैग का झूठ पकड़ा गया। सारे मॉन्स्टर्स ड्रैग को देखते हैं कि तुम्हें जॉनी के साथ में ऐसा झूठ नहीं बोलना चाहिए था। देखते ही देखते जॉनी एक बहुत बड़ा जाइंट मॉन्स्टर में बदल गया क्योंकि उसे अपने फादर इन लॉ यानी कि ड्रैग के ऊपर गुस्सा आने लग गया। जॉनी का कहना था कि आप अभी भी मुझे अपने फैमिली का मेंबर नहीं मानते और जॉनी इसी के साथ फॉरेस्ट में चला जाता है, जहाँ पे मेविस एरिका को कहती है कि आप जल्द ही वो स्टोन ढूंढिए, मैं जाके जॉनी को संभालती हूँ। अब एरिका के पास अपनी अच्छी खासी ओपन जिप्सी थी जिसके अंदर वो सभी को बिठा के उस स्टोन को ढूंढने के लिए निकल जाती है, लेकिन इन्हें ये नहीं पता था कि आगे जाके रास्ता खत्म होने वाला है और इसी के साथ में एक बहुत बड़ी खाई आने वाली थी। लेकिन एरिका इन सारी चीजों के लिए बिल्कुल प्रिपेयर थी क्योंकि उसने अब अपनी ओपन जिप्सी को बोट में बदल लिया था। यहाँ पे मेविस जॉनी के पास पहुंच जाती है और उसे रिलैक्स करने की कोशिश करती है। एक टाइम ऐसा आता है जब जॉनी मेविस को पहचान जाता है और शांत भी हो जाता है, लेकिन तभी यहाँ मेविस अपने फादर यानी कि ड्रैग के बारे में बोल देती है। तभी जॉनी को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो एक ड्रैगन की तरह आग उगलने लगता है। दूसरी तरफ एरिका, ड्रैग और बाकी सारे मॉन्स्टर उस केव के अंदर पहुंच चुके थे। जैसा कि वैन ने कहा था कि वो किसी भूल भुलैया से कम नहीं है, तो सभी लोग एक दूसरे के साथ रहना, लेकिन सभी इधर उधर जाते हुए भटक जाते हैं। सभी को डर लगने लग जाता है और सभी एक दूसरे को ढूंढने में लग जाते हैं। एरिका यहाँ मेविस को कॉल करके बोलती है कि हमें वो केव मिल चुकी है और इसी के साथ में तुम यहाँ पे जल्दी पहुंच जाओ, मैं तुम्हें लोकेशन भेज रही हूँ। मेविस यहाँ अपने हस्बैंड जॉनी यानी कि एक बड़े से मॉन्स्टर को एक छोटा सा पत्थर मार के अपनी तरफ इशारा करती है ताकि जॉनी गुस्से में आके मेविस के पीछे पीछे भागे। मेविस छोटी सी ड्रैकुला बन के इसी केव को ढूंढने लगती है और फाइनली केव के अंदर पहुंच जाती है, जहाँ पे उसे अपने फादर ड्रैग मिलते हैं। ड्रैग को अपने किए का बड़ा पछतावा था, लेकिन अब वो सारी चीजें नॉर्मल करना चाहता था। ड्रैग का कहना था कि मैं जॉनी को गलत समझता था, लेकिन अब वो भी मेरी फैमिली का हिस्सा है। इन दोनों की कन्वर्सेशन के अंदर अब जॉनी यहाँ पे पहुंच चुका था, जो कि अपने अटैक से इस पूरी केव को तोड़ना चाह रहा था कि तभी मेविस को वो रेड स्टोन दिख जाता है। मेविस उस स्टोन को लेने के लिए भागती है, उसे गन के अंदर लोड करती है और सीधा शूट करने की कोशिश करती है, लेकिन तब तक यहाँ पे जॉनी के अटैक से एक बहुत बड़ा होल हो चुका था और सीधा सूरज की रोशनी मेविस के ऊपर गिर रही थी। मेविस तो थी एक ड्रैकुला, इसी कारण वो कहीं ना कहीं जल रही थी कि तभी उसके सामने फ्रैंक आ जाता है, जो कि मेविस के आगे जाने के अंदर हेल्प करता है। देखते ही देखते सारे मॉन्स्टर मेविस की हेल्प करके उसे बड़े से माउंटेन पे पहुंचाते हैं ताकि मेविस जॉनी को शूट कर सके और वापस ह्यूमन में बदल सके। लेकिन शूट करने के बावजूद भी जॉनी अभी तक इंसान में नहीं बदला था कि अब ड्रैक को लगता है कि टाइम आ चुका है उसके बात करने का। ड्रैक यहाँ पे पहुंचता है, लेकिन जॉनी गुस्से के अंदर आके ड्रैक को खाने ही वाला था कि तभी ड्रैक अपनी बातें कहने लगता है कि जॉनी तुम एक बहुत अच्छे लड़के हो, तुमने ही तो मुझे सिखाया था कि चीजों में हमेशा अच्छा ही ढूंढने की कोशिश करो। अब मुझे समझ में आ चुका है कि तुम एक बहुत अच्छे लड़के हो और अब मैं तुम्हें अपने फैमिली का मेंबर भी मानने लग गया हूँ। जिसके बाद में जॉनी ड्रैक को गले से लगा लेता है। मेविस यहाँ फिर से जॉनी को शूट करती है और देखते ही देखते जॉनी एक इंसान में बदल जाता है। फाइनली अब सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो चुकी थी और अब टाइम था वापस होटल लौटने का। जाने से पहले इस रे गन से धीरे धीरे सबको ठीक किया जाने लगा, यानी कि जो मॉन्स्टर इंसान बन चुके थे उन्हें वापस से मॉन्स्टर बनाया गया। ड्रैक अब वापस से ड्रैकुला बन के बहुत खुश था। पावर्स आखिर किसे नहीं चाहिए। यहाँ एरिका और ड्रैक भी आपस में बात करते हैं कि अब सब कुछ ठीक हो चुका है और अब शायद ड्रैक को अपना प्रॉमिस पूरा करना चाहिए। यहाँ जॉनी और मेविस एक साथ थे कि तभी यहाँ पे ड्रैक आता है और कहता है अब टाइम आ चुका है जब मैं अपना कमिटमेंट पूरा करूंगा, यानी कि मैं रिटायरमेंट लेना चाहता हूँ और तुम दोनों को ये पूरा Hotel Transylvania देना चाहता हूँ। इधर ड्रैक का बोलना खत्म भी नहीं हुआ था कि तभी ड्रैक को अपना पूरा Hotel Transylvania डिस्ट्रॉय होता हुआ दिखाई देता है। ये सब कुछ काम जीजी का था जो कि एक बड़े से मॉन्स्टर में बदल चुका था। ड्रैक वो सीधा गन उठाता है और जीजी के ऊपर शूट करने लगता है, जिससे कि जीजी वापस से एक नॉर्मल गिनी पिग में बदल जाए। लेकिन तब तक तो काफी देर हो चुकी थी क्योंकि Hotel Transylvania में कुछ भी नहीं बचा था। ड्रैक इस बात से डरा हुआ था कि जॉनी और मेविस ड्रैक के बनाए हुए होटल को पूरा बदल देंगे। यही कारण था कि ड्रैक ने अपना होटल जॉनी और मेविस को नहीं दिया था। लेकिन अब जब इतना सब कुछ हो चुका था तो ड्रैक अब इसी Hotel Transylvania की चाबी मेविस और जॉनी को दे देता है और कहता है कि अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। होटल में पहुंचने के बाद अब इन्हें अपना बच्चा यानी कि डेनिस भी मिल जाता है, जिसके बाद सीन सीधा एक साल बाद शिफ्ट होता है, जहां हम देखते हैं कि होटल तो बिल्कुल पहले जैसा है, लेकिन होटल के अंदर बिल्कुल चीजें चेंज हो चुकी है, जैसा कि जॉनी और मेविस चाहते थे, यानी कि अंदर योगा क्लब हो, अंदर डांस हो और इसी के साथ में बहुत सारी चीजें हो। और इसी के साथ में ये स्टोरी गाइस यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को Hotel Transylvania का ये फोर्थ पार्ट कैसा लगा मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।